हाय फ्रेंड्स, आज मैं आपके सामने प्रस्तुत कर रही हूँ वेद प्रकाश जी का उपन्यास पहली क्रांति।
रेना ने बड़ी तेज़ी के साथ चमड़े की बेल्ट कस ली। उसके जिस्म पर इस समय किसी खतरनाक लड़ाके जैसा लिबास था। टांगों से चिपकी हुई काले चमड़े की चुस्त पैंट, एक काली कमीज और स्याह चमड़े की एक जैकेट। उसकी बेल्ट गोलियों से भरी हुई थी। दाएँ बाएँ दो होलिस्टर झूल रहे थे। होलिस्टरों में दो लोडेड रिवाल्वर थे। लंबे घने और काले बालों को उसने बड़ी तरतीब तरतीब से समेटकर बाँध लिया था। सिर पर एक गोल केप थी, बिल्कुल काली, गोरे गोरे ललाट को स्पर्श करने का प्रयास करती हुई। मानो रेना अपने व्यक्तित्व को छुपाना चाहती हो। उसके प्यारे प्यारे दूध से गोरे चाँद से सुंदर मुखड़े पर कठोरता थी। मानो समूचे संसार की भयानकता आज उसी के मुखड़े पर सिमट आई थी। रेना की आँखें, वे आँखें जिनमें हमेशा रघुनाथ के लिए प्यार, विजय के प्रति स्नेह और विकास के लिए ममता रहती थी, आज रेना की उन्हीं आँखों में आग थी। शोले ददक रहे थे। मानो समूचे संसार का ज्वालामुखी आज सिमटकर उसकी आँखों में उतर आया था। पुष्प सा कोमल मुखड़ा पत्थर की सी कठोरता में बदला हुआ था। रेना की आँखों में दरिंदगी थी, चेहरे पर पशुता, होठों पर जहरीली मुस्कान। शक्ति के साथ एक दूसरे पर जबे हुए जमड़े, मानो यह अबला सारे संसार को जलाकर राख कर देगी। चारों ओर सन्नाटा था, मौत जैसा सन्नाटा। भयंकर कोहराम जैसे समाप्त हो गया। रेना ने एक बार अपने चारों ओर के अंधकार को इस तरह घूरा जैसे इस अंधकार को ही जलाकर खाक कर देगी। पूर्णतया तैयार होकर वह बाहर की ओर लपकी। उसके पैरों में पड़े भारी जूतों की ठक ठक ने रात की निशब्दता के चेहरे पर तमाचे मारे। रेना की चाल में चीते जैसी फुर्ती थी। कोई विश्वास नहीं कर सकता था कि रेना, जो कल तक एक घरेलू अबला नारी थी, उसके पति रघुनाथ और पुत्र विकास तक ही सीमित थी, लेकिन आज आज वह किसी रणचंडी से कम नहीं थी। बाहर आकर रेना ने चारों तरफ़ देखा। चारों ओर गहरी निशब्दता थी और और गहन अंधकार के बीच कहीं कहीं से आग की भयंकर लपटें भी लपलपा रही थी, जैसे प्रलय के बाद भी बस्ती में भयंकर विनाश लीला के लक्षण अभी तक मौजूद थे। विनाश, प्रलय, मारकाट, चीखो पुकार आदि के पश्चात अब जैसे सब कुछ शांत हो गया था।
समीप ही एक घोड़ा खड़ा था, काला, मज़बूत, ऊँचा और लंबा तगड़ा घोड़ा। आश्चर्यचकित कर देने वाले ढंग से रेना ने एक ऊँची जंप ली और फटाक से घोड़े की पीठ पर आ जमी। घोड़ा अपनी दोनों अगली टांगे हवा में उठाकर ज़ोर से हिनहिनाया। पलक झपकते ही रेना ने उस पर काबू पा लिया और और घोड़ा रेना को ले उड़ा, जैसे हवा से बातें कर रहा हो। लाशों से पटी धरती को रोकता हुआ घोड़ा भागता ही चला गया। कच्ची और सकरी तथा घुमावदार गलियों में छाए सन्नाटे को तोड़ता हुआ घोड़ा भागता ही चला गया। रास्ते में रेना ने देखा, चीखों और कराटों से वातावरण सिसक रहा था। नग्न बर्बरता और नरसंहार का दृश्य उसकी आँखों के सामने खिंच गया। उसकी आँखों में साक्षात लहू की नदी ठहाके लगाने लगी। इतनी ज़बरदस्त बर्बरता, निर्दोष बोले और मासूम लोगों का इतना मार्मिक नरसंहार। बड़े से बड़ा खौफनाक पशु भी काँप उठे। बेहद विभत्स दृश्य सह न सकी रेना। दृश्य को देखकर अमानवीय नरसंहार की बू आती थी। जगह जगह इस द्वीप के नागरिकों की लाशें। कुछ ज़िंदा भी थे, लेकिन उनके जिस्म का कोई न कोई अंग अवश्य गायब हो गया था। अपंग और असहाय लोगों की मासूम चीखें, करुणापूर्ण कराएँ जैसे मानवता को खोज रही थी। इस द्वीप पर काफ़ी देर तक मौत का क्रूर पंजा फैला रहा। हंसता खेलता यह द्वीप कब्रिस्तान से भी अधिक तबाह, बर्बाद और वीरान हो चुका था। दर्दनाक चीखें यहाँ वहाँ घूम रही थी। अस्पताल और स्कूल मात्र खंडहरों के रूप में रह गए थे। दीवारें बरबराकर धरती में घस गई थी। ऊँची ऊँची इमारतें आग की लपटों के बीच फंसी अंतिम साँसें ले रही थी। धधकती आग के प्रकाश में चमकता यह दृश्य बड़ा ही खौफनाक था। रेना ने सिर घुमाकर लाशों की तरफ़ देखा। उफ, वह रेशमा की लाश थी, जो समूचे द्वीप में रूप सुंदरी के नाम से विख्यात थी। वह अफंग, अपंग हो चुकी थी। उसका पैर किसी दस्ती बम ने उड़ा दिया था। रेना ने देखा, अरे रेना तो उसे पहचानती भी है, वह तो अख्तर था। अख्तर कहाँ? अख्तर की लाश। रेना जानती थी कि अख्तर अपनी बूढ़ी माँ के बुढ़ापे का एकमात्र सहारा था। वह अपनी दोनों टांगे और एक हाथ गंवाकर भी बड़ी ही मार्मिक कहराओं के साथ दूर पड़ी हुई उसकी बूढ़ी माँ की लाश की ओर रेंग रहा था।
किसी का मस्तक फटकर बेजा बाहर आ गया था, किसी का सीना चमड़ी से बाहर पड़ा था, रेना ने देखा। वह एक कुत्ता था। इस द्वीप का एक आवारा कुत्ता। उसने अपने भयानक दांतों के बीच तीन चार वर्ष के एक मासूम और प्यारे शिशु की उगड़ी हुई लाश दबा रखी है। इस शिशु की छोटी छोटी आंतें नन्हे से जिस्म से जुदा होकर खून से सनी अलग पड़ी रह गई थी। अनेक खौफनाक दृश्य थे जो रेना के दिल में ददकती प्रतिशोध की आग, घृणा और द्वेष को बढ़ावा दे रहे थे। खून की जैसे नदी बह गई थी। सारी धरती निर्दोष व्यक्तियों के खून से स्नान कर उठी थी। रेना कांप उठी। उसकी आँखों के सामने जैसे कुछ चेहरे नृत्य करने लगे। अरे, यह तो रेना के पिता थे। और और वो चेहरा, अरे, वह तो रेना का भाई है। वो वो रेना की माँ भी तो है और वह मासूम सी बच्ची रेना की बहन। उफ, रेना का दिल जैसे फट गया। एक एक चेहरा उसकी आँखों के सामने घूम गया। रेना भावनाओं में डूबी घोड़ी, घोड़ा भागता रहा। तब जबकि उसका घोड़ा गालियों, गलियों के पार उसके एक सड़क पर आया, दाएँ एक फायर की आवाज़ ने दीप के जरे जरे को कपकपा दिया। जलता हुआ गर्म शोला रेना के कान को स्पर्श करता हुआ निकल गया। अगले ही पल रेना जैसे किसी जांबाज से कम नहीं थी। सनसनाती गोलियों में से जैसे उसे अब कोई भय नहीं था। एक क्षण केवल एक ही क्षण में रेना का जिस्म घोड़े की पीठ से हवा में तैरता नज़र आया। रेना सड़क के एक तरफ़ कटीली झाड़ियों में आ गिरी। कुछ दूर तक लुढ़कती चली गई, मगर शीघ्र ही उसके हाथ में एक रिवाल्वर आ गया। रिवाल्वर संभालकर वह पूरी सतर्कता के साथ झाड़ियों में एक तरफ़ रेंग गई। उसकी समस्त इंद्रियाँ एकदम सचेत थी। तभी उसे सड़क के पार ठीक सामने की झाड़ियों में एक साया नज़र आया। रेना ने कमाल कर दिया। एक ही पल भी तो नहीं खोया। तुरंत अपने रिवाल्वर में उस साये से फायर कर दिया। शांत वातावरण में एक चीख सुनकर काँप उठा। रेना का निशाना अचूक था। गोली उस साय के पेट में घस गई थी। साय के हाथ में रिवाल्वर छूटकर दूर जा गिरा और वह धड़ाम से झाड़ियों में गिर गया। लेकिन लेकिन वह चीख को सुनकर रेना पूरी तरह चौंक पड़ी। मन थर्रा उठा, हाथ कांप गया। आंधी तूफ़ान की तरह वह झाड़ियों में से निकलकर उस तरफ़ लपकी। ऐसा लगता था जैसे वह साय को पहचानती हो। साया अब भी रेंगने की कोशिश कर रहा था। करीब जाकर रेना कठोर स्वर में गरजी।
कौन है? अरे, उस साय के मुख से भी एकदम चौंकने वाला स्वर उभरा। रेना रेना बेटी, तुम? बुरी तरह चौंक पड़ी रेना, उसके मुख से निकला। अरे ठाकुर चाचा, आप आप यहाँ कैसे? यह ठाकुर चाचा और कोई नहीं, विजय के पिता थे। राजनगर के आईजी। रेना उन्हें पिताजी कहा करती थी। तो आज फिर ठाकुर चाचा क्यों? बड़ी भारी उलझन थी। समय कम है रेना बेटी। ठाकुर साहब धीमे मगर शीघ्रता से बोले, जल्दी चलो। उसके बाद रेना के जिस्म में जैसे बिजली भर गई। पलक झपकते ही उसने बिना एक भी शब्द कहे ठाकुर साहब के जिस्म को अपने कंधे पर लाद लिया। मानो इन सब कार्यों की वह अभ्यस्त रही हो। उसका घोड़ा सड़क पर ही खड़ा था। ठाकुर साहब को उसने घोड़े की पीठ पर डाला और स्वयं भी उछलकर बैठ गई। घोड़ा पुनः हवा से बातें करने लगा। इस घटना के तीस मिनट पश्चात रेना ठाकुर साहब के बेहोश जिस्म को लेकर एक झोपड़ी में प्रविष्ट हो गई। उस झोपड़ी में एक लैंप जल रहा था और लैंप के प्रकाश में एक बूढ़ी औरत चारपाई पर बैठी सिसक रही थी। पीले से प्रकाश में यह दृश्य बड़ा अजीब सा लग रहा था। रेना के आने की आहट पाकर बुढ़िया चौकी और उसने झट लपक कर खाट पर पड़ी, अपनी समीप ही पड़ी एक दराती को उठा ली और चंडी की बाती दरवाजे की तरफ़ घूम गई। बुढ़िया की आँखों में इस समय आँसू नहीं, खून था। ठहरो माँ, रेना ने तेज़ी से कहा। बुढ़िया ठिठक गई। दराती वाला हाथ स्वयं ही झुक गया। बुढ़िया के मुँह से एकदम निकला, अरे राजकुमारी जी आप? हाँ माँ, रेना ने तेज़ी से कहा। देखो मेरे चाचा को गोली लग गई है, तुम इनका ख्याल रखना। माँ और लो। रेना ने एक चमचमाता हुआ चाकू अपनी बेल्ट से खींचकर बुढ़िया को थमाते हुए कहा, तुम गोली निकालना तो जानती हो न माँ, चाचा के पेट में गोली लगी है, आप यह चाकू गर्म करके उसे निकाल देना। मैं जरा उस कुतिया की बिटिया को नोचने जा रही हूँ। किसी को याद करके रेना के जिस्म में भयानक तनाव आ गया। जाओ बेटी, तुम जाओ, बुढ़िया जोशीले स्वर में बोली, दुश्मनों को खाक में मिला दो। चाचा का ख्याल रखना माँ, तेरे साथ साथ मेरे भी तो ये कुछ लगते हैं। बेटी, बुढ़िया गुर्रा कर उठी, कोई भी दरिंदा मेरी लाश से गुजर गुजर कर ही इन तक पहुँच सकता है। अकेली नहीं मरूँगी, दुश्मनों की लाशें बिछाकर मरूँगी। कहते कहते बुढ़िया का चेहरा मुट्ठी की तरह, बट्टी की तरह तपकर पत्थर के बाती सख्त हो गया। बूढ़ी औरत के शब्द सुनकर रेना का रोया रोया खड़ा हो गया।
लेकिन वह रुकी नहीं। तेज़ी के साथ वह झोपड़ी से बाहर आई। प्रशिक्षित घुड़सवार की बाती एक ही जंप में वह घोड़े की पीठ पर जम गई। एक बार पुनः घोड़ा लक्ष्य की ओर दौड़ने लगा। सुपर रघुनाथ जैसे खून की नदी में नहाकर आया था। उसके घायल जिस पर लहू से सने फटे हुए और धूल से भरे कपड़े झूल रहे थे। समूचा चेहरा खून से लिथड़ा पड़ा था। आँखें दहक रही थी, सारा जिस्म गहरे गहरे गाँव का दरिया बना हुआ था। खाल उधड़ गई थी। गोश्त जाग रहा था। अस्त व्यस्त बाल आँखें लाल थी। अभी अभी करा कर उसने आँखें खोली थी। उसे ऐसा प्रतीत हो रहा था जैसे उसका सारा जिस्म एक पका हुआ फोड़ा हो। भयानक पीड़ा से वह करा रहा था। आँख खुलने पर खुद को उसने एक खंडहर में पाया। वह उस जंजर खंडहर का अंधकार और सीलन बुर, सीलन भरा कमरा था। कूड़ा करकट और मलबे से भरा कपड़ा, कमरा। उसके चारों ओर अंधकार था। शाह काजल सा शाह अंधकार। सारे जिस्म में भयानक पीड़ा थी। सोचने समझने हेतु उसके पास दिमाग भी नहीं था, लेकिन फिर भी उसकी आँखों के सामने अंधेरे के बीच कुछ दृश्य नृत्य करने लगे। उसके अचेत होने से पूर्व के कुछ दृश्य, भयानक घटनाएँ, खौफनाक नरसंहार, बब्बरता, चीखती मानवता, कह कह लगाते शैतान, सिसकती शराफत, कांप उठा रघुनाथ। कुछ विशेष घटनाएँ, उफ, उसकी ज़िंदगी का यह कैसा मोड़ था, भयानक मोड़। सोचते सोचते उसके जिस्म में न जाने कौन सी अज्ञात शक्ति का संचार हुआ कि वह एक झटके से उठकर खड़ा हो गया। कमज़ोरी के कारण वह लहरा उठा, एक चक्कर सा भी आया, किंतु उसी क्षण उसके कान खड़े हो गए। वह सजग हो गया। सारा खंडर थर्रा उठा था। निश्चित ही वह किसी घोड़े की टाप की आवाज़ थी, जिसने खंडर में छाए सन्नाटे को भंग कर दिया था। विद्युत गति से सुपर रघुनाथ का हाथ अपनी दाई जुराब तक पहुँचा और वापस आया तो उसके हाथ में चमचमाता हुआ चाकू था। अब रघुनाथ पूर्णतया सतर्क लग रहा था। घायल चेहरे पर पत्थर सी कठोरता उभर आई थी। उसका चेहरा सुर्ख हो गया था, कनपटी तक सुर्ख। चाकू संभालकर वह सतर्कता के साथ कमरे से बाहर आ गया। बाहर कमरे की अपेक्षा अंधकार की मात्रा कम थी। कमरे के टूटे फूटे दरवाजे की आड़ में उसने देखा। साय के रूप में चमकने वाला वह एक घुड़सवार था। उसने थोड़ी दूरी पर ही घुड़सवार ने रास खींचकर घोड़ा रोक लिया। सुपर रघुनाथ की पकड़ चाकू पर सख्त हो गई। वह सांस रोककर खड़ा हो गया। उसके देखते ही देखते काले घुड़सवार ने एक गजब की जंप ली और अगले ही पल वह खंडहर की धरती पर था। घोड़े को वहीं छोड़कर वह रहस्यमय छाया तेज़ी के साथ खंडहर के एक कोने की तरफ़ लपका। उसकी चाल में गजब की तेज़ी थी। मानो वह पहले से ही किसी लक्ष्य की प्राप्ति हेतु आया हो। रघुनाथ के दिमाग में आया, क्यों न वह पहले इस रहस्यमय घुड़सवार का उद्देश्य जान ले। बस यही सोचकर सुपर रघुनाथ ने उस पर वार नहीं किया। वह भी तीव्रता किंतु सतर्कता का दामन थानकर उसके पीछे लपका। घुड़सवार ने एक बार भी पीछे देखने का प्रयास नहीं किया था। अंत में वह घुड़सवार उस खंडर में एक कमरे के सामने पहुँच गया। वह कमरा भी बिल्कुल टूटा फूटा था, लेकिन यह भी सच है कि वह कमरा खंडर के अन्य कमरों की अपेक्षा उचित स्थिति में था। उसने कमरे के मोटे, भारी किंतु दीमक इत्यादि लग जाने के कारण निर्बल पड़ गए दरवाजे को खोला। उसके खुलने की आवाज़ सन्नाटे को चीरती हुई बड़ी भयानक सी लगी। तेज़ी के साथ घुड़सवार कमरे में प्रविष्ट हो गया, लेकिन प्रविष्ट होते ही उसने दरवाज़ा अंदर से बंद कर लिया। रघुनाथ लपक कर समीप पहुँचा। उसी क्षण कमरे के अंदर से लाइटर जलने की आवाज़ आई। रघुनाथ की उत्कंठा तीव्र हुई। उसने तुरंत किवाड़ों में बनी अनेक मोटी दरवाजों से एक पर आँख टिका दी। काले घुड़सवार की पीठ द्वार की ओर थी। उसके हाथ में रोशन लाइटर था। आगे बढ़कर उसने एक लैंप जला दिया। कदाचित यह लैंप, तेल लैंप पहले से ही वहाँ उपस्थित था। वह एक टूटी फूटी धूल से भरी मेज पर रखा था। तेल लैंप की लो जल रही थी। टूटे फूटे कमरे में लैंप का क्षीण सा प्रकाश फैल गया। पलस्तर उखड़ी हुई दीवारें लैंप के प्रकाश में बड़ी भयानक सी लग रही थी। रघुनाथ ने जैसे एक ही दृष्टि में सारे कमरे को देख लेना चाहा। उसने देखा, कमरे के एक पत्थर का खंभा था। उस मज़बूत खंभे के सहारे बेहद मोटी जंजीर के द्वारा एक अबला को किसी ने बाँध रखा था। वह बेहद मोटी मोटी जंजीरों से बंधी पड़ी थी। रघुनाथ उस अबला को अभी तक नहीं पहचान सका था। उसके जिस्म पर एक सफ़ेद साड़ी थी, जो इस समय चीथड़ों की शक्ल में बदल चुकी थी। जगह जगह खून के धब्बे लगे हुए थे।
वह गर्दन झुकाए निढाल सी जंजीरों में जकड़ी पड़ी थी। बाल घने और लंबे बालों में जमाने भर की धूल लटी पड़ी थी। एक दूसरे से उलझे हुए बाल उसके सिर के चारों ओर लटक रहे थे। सारा मुखड़ा उसके बालों ने ढक लिया था। सफ़ेद ब्लाउज न केवल जगह जगह से फटा हुआ था, बल्कि खून से लथपथ भी था, जिसके प्रत्येक स्थान पर खरोच, चोट और जख्मों के निशान थे। फटे लिबास में से उसका जिस्म जाग रहा था। दूध जैसा गोरा और गदराया हुआ जिस्म, दायां वक्ष तो जैसे पूर्णतया निवस्त्र हो गया था। इधर घुड़सवार ने लैंप जलाकर उस पर चिमनी रखी और उधर उस अबला ने धीरे धीरे अपनी गर्दन उठा ली। बालों की लटें धीरे धीरे चेहरे से फिसलकर दाएँ बाएँ कंधों तक पहुँच गई। लैंप के क्षीण प्रकाश में उसका चाँद सा मुखड़ा चमक उठा। उछल पड़ा रघुनाथ। दृश्य देखते ही वह इस तरह चौंका जैसे हिमालय पर्वत उसकी जेब में आ गया हो। उसके तो जैसे होश पड़े, होश उड़ गए हों, हलक सूख गया हो, उसे विश्वास नहीं आया, लेकिन लेकिन वह विश्वास कैसे न करे। अंदर का दृश्य, उफ, कठोर यथार्थ। उसकी आँखें मली, फिर देखा, स्वप्न तो नहीं है, हकीकत थी। रेना, रघुनाथ के होठों बुदबुदा उठे।